देखिए, हमारा बॉडी बनाना ऐसा होता है जैसे कैमरा का ट्राइपॉड। ट्राइपॉड मतलब समझ रहे होंगे आप, जिस पे हम कैमरा स्टैंड करते हैं उसके तीन पैर होते हैं, ठीक है, वो ट्राइपॉड हो जाता है। उस पर अगर हम एक पैर को हटा दें, एक स्टैंड को हटा दें, तो हमारा ट्राइपॉड गिर जाएगा ना, कैमरा स्टैंड नहीं होगा। वैसे हमारा बॉडी है, तीन पैर पे ही हमारा बॉडी भी स्टैंड होता है। एक हमारा डाइट, एक हमारा वर्कआउट, एक हमारा रेस्ट। हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? आज मैं इस वीडियो में आप सभी लोग के लिए फ़ैट लॉस के डाइट लेके आया हूँ। मेरे बहुत दोस्तों ने मुझे बोला कि मुझे फ़ैट लॉस के ऊपर वीडियो बनाना चाहिए। देखिए, इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि तीन टाइप की डाइट हो जाती है। जो होता है हमारा, मतलब बल्क करते हैं तो हम सरप्लस पे खाते हैं, फ़ैट लॉस करते हैं तो हम डेफिसिट पे खाते हैं, एंड जिसके साथ हमें मसल मास के साथ साथ हमको फ़ैट कट करना होता है, उसके लिए डाइट अलग होता है। तो मैं आज वो सब उतना नहीं बताऊंगा, मैं आज खाली फ़ैट लॉस के ऊपर बताऊंगा। मैंने एक डाइट प्लान भी बनाया है, मैं दिखाता हूँ आप सभी को। ये मैंने डाइट प्लान बनाया है। मैं इसका मैं इसका स्क्रीनशॉट स्क्रीन पे डाल दूंगा मैं। लेकिन इससे पहले मैं इम्पोर्टेंट बात कहना चाहता हूँ आप सभी से, जैसे कि फ़ैट लॉस के टाइम हम पहली बात मेन हम लोग को बहुत चीज़ ध्यान देना पड़ता है। मैं आपसे बहुत चीज़ कहना चाहता हूँ। हम लोग जैसे जंक फूड खाते हैं, ये सब हमें छोड़ना होगा। हेल्दी फ़ैट उसके जगह कंज्यूम करना स्टार्ट करना होगा हमें, कि हम जब वर्कआउट करें, देन हम अपने एक्सरसाइज करें जो भी, देन हम वर्कआउट करें तो हमारा वो फ़ैट एनर्जी में बर्न हो सके। तो ये चीज़ बहुतों को नहीं पता है, बहुत जन बस खाते रहते हैं। तो ये चीज़ ऐसा नहीं करना है। अगर आपको फ़ैट लॉस कम्प्लीटली करना है, अच्छे से करना है, तो हमें हेल्दी फ़ैट भी लेना होगा एंड कार्बोहाइड्रेट भी लेना होगा। ऐसा बहुत जन बोलते कि चावल नहीं खाना है, चावल खाना छोड़ दूंगा, पेट कम हो जाएगा, वैसा कुछ नहीं है। कार्ब्स भी ज़रूरी होते हैं हमारे, वो भी हमें एनर्जी देते हैं वर्कआउट के टाइम पे। जो भी कंपाउंड एक्सरसाइज जैसे डेडलिफ्ट हो गया, बेंच प्रेस हो गया, स्क्वाट्स हो गया, ये सब करने में बहुत हमें हेल्प करता है। हमारे यहाँ कल से बहुत बारिश हो रही है। मैं सोचा था लेग के वर्कआउट डालूंगा, लेकिन नहीं हो पा रहा, इसीलिए मैं सिर्फ fat loss, muscle gain and ये सब के डाइट नॉर्मली बताऊंगा। फिर उसके बाद जब ये बारिश नॉर्मल हो, मैं अपना वर्कआउट घर पे ही कर पा रहा हूँ, लेकिन आप लोग के लिए वीडियो शूट तो छत पे ही करना पड़ेगा, क्योंकि ये अच्छे से दिखाना पड़ता है सभी को कि क्या है क्या नहीं करके कैसे करना है। तो मैं इसीलिए फ़ैट लॉस का आज मैं टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ और मैं स्क्रीन में डालूँगा, मैं उसके साथ साथ आप सभी को समझाते जाऊँगा कि मैं ये डाइट चार्ट को दो पार्ट में डिवाइड किया हूँ। ये पहला पार्ट है, दूसरा मैं आगे बताऊँगा क्या है। पहले मैं इसको समझा देता हूँ कैसे क्या करना है। देखिए, पहला हमारा इम्पोर्टेंट है फ्लेक्सिबल डाइटिंग। इसमें बहुत कोई अच्छे से डाइट नहीं करता है, जैसे दो दिन वर्कआउट कर लिया, अच्छे से डाइट ले लिया, फिर उसके बाद उसे फॉलो नहीं कर पाते हैं, या कुछ खा उसे फॉलो नहीं कर पाते हैं, या बाहर का कुछ खा लेते हैं, कंट्रोल नहीं होता है अपने पे। और सेकंड हो गया हमारा टारगेट होता है डेली प्रोटीन इनटेक। हमें जैसे हमारा सिक्सटी, किसी का सिक्सटी किलो वेट है, उसको अपने से डबल मतलब one twenty protein intake consume करना होता है एक दिन में, तभी उसका मसल मास हमेशा रहता है। जो भी हम वर्कआउट करते हैं उससे मसल मास हमारा हमेशा रहता है और फिर हमारा जो एक्स्ट्रा फैट है वो हट जाता है, मतलब हटाना पड़ता है, हटता नहीं है ऐसे, हमें वर्कआउट के साथ अपने डाइट के साथ फॉलो करके इसे हटाना पड़ता है। और फिर ईट क्लीन, मतलब ईट क्लीन से मतलब है जैसे बहुत जन फ़ैट के नाम पे बहुत कुछ खाते हैं, तो हमें इसमें ऐसा नहीं है कि फ़ैट लॉस में हमें फ़ैट को कट करना है, फ़ैट के साथ साथ हमें क्लीन फ़ैट रखना है। जैसे हमारा पीनट बटर हो गया, फिर उसके बाद आलमंड्स हो गया, ये सब हमें अपने डाइट पे रखना ही रखना है। फिर मेन है हमारा कैलोरिक डेफिसिट। डेफिसिट हो जाता है हमारा, मतलब कैलोरी सरप्लस से कम खाना है। जैसे हम आ, हमारा मेंटेनेंस कैलोरी होता है टू थाउज़ेंड, तो हमें पंद्रह सौ में खाना है, ठीक है। टू थाउज़ेंड हो जाता है तो हमें फिफ्टीन हंड्रेड में हमें खाना है। फिर उसके बाद है मील नंबर वन। हमें सुबह उठते साथ ही, जैसे हम उठते हैं नॉर्मली, हम क्या करते हैं कि हम नॉर्मली वो गार्गल करते हैं, कुल्ला करते हैं, वो उसे करते हुए, लेकिन इसमें हम उठते साथ ही दो ग्लास गर्म पानी के, वार्म वाटर के हम पानी पियेंगे। फिर उसके बाद आप फ्रेश हो जाए। फिर उसके बाद मील नंबर टू, ब्रेकफास्ट अपना ले। ब्रेकफास्ट में ब्राउन ब्रेड, उसमें सलाद भर के, जैसा नॉर्मली हम सलाद लेते हैं वैसा वो खा सकते हैं उसके साथ सैंडविच के तरह। और उसमें ओट्स या ओट्स इतना ज़्यादा नहीं खाना है हमें, ऑप्शन में लेना है। ओट्स ओट्स ले सकते हैं, एग वाइट नॉर्मली चार से पाँच ले सकते हो या दो से तीन ले सकते हो। तो ओट्स का क्वांटिटी थोड़ा इंक्रीज़ कर दे क्योंकि आपको डायरेक्ट फिर लंच पे करना है। तो मील नंबर थ्री हम लंच देखते हैं। दो चपाती, एक कप दाल, एक बाउल सलाद का। सलाद इम्पोर्टेंट है बहुत, हमारे उससे फाइबर मिलते हैं, उससे बहुत ज़रूरी है, प्रोटीन भी हो जाता है कप दाल से, चपाती से हमारा कार्बोहाइड्रेट है तो ये बहुत ज़रूरी है। और स्मॉल क्वांटिटी ऑफ़ राइस ले सकते हैं, ये नहीं कि आधा पूरा प्लेट भर के हम लोग खाते हैं तो राइस को कट भी नहीं करना है क्योंकि हमारा बहुत अच्छा सोर्स है एनर्जी का कार्बोहाइड्रेट तो हमें इसे कट नहीं करना। स्मॉल क्वांटिटी नॉर्मली एक मुट्ठी जितना थोड़ा सा हम एक हाथ जितना हम उतना राइस ऐड कर सकते हैं दाल के साथ मिक्स करके। और फिर हमारा मील नंबर फोर आ जाता है बिफोर वर्कआउट या प्री वर्कआउट जो बोलते हैं हम। इसे ध्यान रखें कि हम फोर्टी फाइव मिनट पहले या तीस मिनट पहले एक्सरसाइज के आप वर्कआउट जब भी जिम जाते हैं तो उसके पहले ले। मैंने इसमें ज़्यादा कुछ ऐड नहीं किया इसमें बनाना नहीं लेना है हमें। मैं दूसरे स्क्रीनशॉट में दिखाऊँगा, उसमें मैं साइड में लिखा हूँ कि आपको ध्यान भी रहे। तो इसमें एक एप्पल लेना है या ब्लैक कॉफ़ी ले सकते हो, ये कैफ़ीन होता है उसमें, लेकिन स्मॉल क्वांटिटी में लेना है। और या फिर आप अगर वो नहीं ले सकते हो, क्योंकि कॉफ़ी हमें बहुत अच्छा एनर्जी देता है हमारे जिम में जो भी हम वर्कआउट करते हैं उसको परफॉर्म करने में। और स्प्राउट्स या चना हो गया, फिर मूंग दाल जिसे हम बोलते हैं, मूंग बोलते हैं, अंकुरित मूंग, वो खा सकते हैं आप फोर्टी फाइव से थर्टी मिनट पहले। Then हम आते हैं मील फाइव, हमारा पोस्ट वर्कआउट मतलब एक्सरसाइज के बाद। एक्सरसाइज के बाद हम आधे घंटे के अंदर हमें खाना है, ऐसा नहीं है कि एक घंटा हो गया फिर उसके बाद हम खा रहे हैं तो वो फ़ायदा नहीं करेगा हमारे मसल जो ब्रेक डाउन हो जाता है। हम एक्सरसाइज जिम में हम बॉडी बनाने नहीं जाते हैं, हम मसल ब्रेक डाउन करने जाते हैं, तो वो मसल को रिकवरी चाहिए होता है, तो हमारा पोस्ट वर्कआउट वो काम करता है उसे रिकवरी देने का, जिसमें हम एग वाइट्स लेंगे छः से आठ या एप्पल लेंगे, एप्पल भी लेना है या नहीं, एप्पल भी लेना है। और फिर साथ में अगर चिकन ब्रेस्ट अगर आपका पॉकेट आपको अलाउ करता है अगर डेली लेने का, तो आप 150 ग्राम सेफ़ रहेगा, 250 भी ले सकते हैं, लेकिन 150 बहुत है, वो ले सकते हैं। और फिर प्रोटीन शेक अगर जो लेते हैं, प्रोटीन शेक 250 एम एल के वाटर में उसे ब्लेंड करके अच्छे से मिक्स करके आप ले सकते हैं अगर जो लेना चाहते हैं, नहीं तो नॉर्मली जैसा ऐसा डाइट है उसे फॉलो करें। और हाँ, मेन चीज़ है कि बहुत जन पानी कम पीते हैं, फ़ैट लॉस में ये चीज़ है, आप कोई भी मील लेने से पहले पानी पी के ये मील लिया कीजिए, क्योंकि वो आपको पेट भरा रहता है और फिर उसके बाद आपका बॉडी को पूरा हाइड्रेटेड करता है, आपका बॉडी डिहाइड्रेट नहीं होता है। दिन में कम से कम आप, मैं तो ग्लास नहीं बोलूँगा, सब कोई बोलता है ग्लास आठ ग्लास पीना चाहिए, मैं बोलूँगा कि पाँच से छः बॉटल पीना चाहिए एक दो लीटर के।
वो हमारा बॉडी को हाइड्रेटेड रखता है बहुत अच्छे से। आपका बॉडी बहुत अच्छे से, बॉडी में एक अलग शाइन भी आता है उससे। ऐसा नहीं है कि और जो हमारा जितने फैट अंदर में रहता है उसके ऑयल के लेयर को वो रिड्यूस भी करता है। तो इसलिए पानी बहुत अच्छा चीज़ है, पीना चाहिए भाई, फ्री का है, पियो भाई अच्छे से, सबके यहाँ पानी है, अच्छे से पीना चाहिए हमें। तो आइए आते हैं हम अपने डिनर पे, मील नंबर सिक्स। और ये लास्ट हमारा नौ बजे नौ बजे के बाद कोई भी अपना लेट फ़ूड कंज्यूम ना करे, क्योंकि उसे डाइजेस्ट करने में भी टाइम लगता है। और इसीलिए हम नौ बजे तक लास्ट हम अपना डिनर रखेंगे। उसमें हम दही ले सकते हैं, योगर्ट हो गया हमारा, एक कप दाल, दो चपाती। और फिर मेन जो हमें ध्यान रखना है कि हमें ये सब बैठ के दो घंटे पहले लेना है। ये नहीं कि हम खाए और तुरंत जा गए, चल गए सोने के लिए। तो हमें क्या क्या अवॉइड करना है मैं बता दे रहा हूँ। बनाना नहीं लेना है, मिल्क नहीं लेना है, स्मॉल अमाउंट ऑफ़ राइस लेना है। और सबसे मेन चीज़ है जो बहुतों को नहीं पता है फ़ैट लॉस के टाइम में, सिनेमन, दालचीनी हम जिसे बोलते हैं हमारे इंडियन कल्चर के हिसाब से। दालचीनी हम अपने जो भी खाना खा रहे हैं, जितना मैं डाइट बताया उसके सबके ऊपर आप नॉर्मली स्प्रिंकल कर दे खाते हैं खाने के पहले, वो हमारा फ़ैट को होल्ड करता है। वो फ़ैट हमारा जितना भी, वो फूड से भी जितना फ़ैट आता है उसको बढ़ने नहीं देता, उसे होल्ड करके रखता है। ये बहुत अच्छा चीज़ है सिनेमन दालचीनी आप अपने डाइट पे ऐड करें।